दोस्तों, अगर आपने हमारी पूरी वीडियोस देखी होगी how to grow oyster mushroom और हमने उसकी पूरी Farming की थी स्टार्टिंग उसे कैसे स्टेरलाइज किया जाता है, बीज कैसे डाला जाता है, और 30 दिन हो चुका है। 30 दिन के बाद मेहनत जो है वो रंग लाई है। ये आप देख सकते हैं Oyster Mushroom के जो bag हैं, इसमें अच्छे से माइसीलियम ग्रो किया था और अभी इसमें Oyster Mushroom ग्रो हो चुकी है और काफ़ी अच्छा लग रहा है और ये मार्केट में जाने के लिए तैयार है। आप भी इस तरीके से Farming कर सकते हैं। कैसे आपको Farming करनी है, किस तरीके से आपको क्या क्या नॉलेज चाहिए, वो सब हमने यूट्यूब पे पोस्ट किया है। किसी को कोई भी तरह की जानकारी चाहिए या कोई Farming के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप Farming करते हैं तो ठीक है। अगर आप करना चाहते हैं कि how to grow mushroom at home, तो हम आपको सारी जानकारी देंगे। आप कमेंट कर सकते हैं कि आपको किस तरीके की जानकारी चाहिए। और अगर आप button mushroom farming कर रहे हैं, Oyster mushroom farming कर रहे हैं, स्टाकी Mushroom, किसी भी तरह की Mushroom farming कर रहे हैं, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं आपकी प्रॉब्लम क्या है, हम उस पर पूरी वीडियोस बनाएंगे, उसे सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो mushroom wala vlogs ये देख लो, Mushroom wala vlogs YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि जो Oyster Mushroom निकलती है इसकी ग्रोथ किस तरीके से होती है, जिसे ढींगरी Mushroom कहा जाता है। सबसे पहले बात की जाए, जब इसमें से 30 दिन के बाद माइसीलियम अच्छे से ग्रो करता है, bag पूरे वाइट हो जाते हैं, उसके बाद ये छोटे से स्पॉट्स निकलते हैं जिसे पिन हेड बोला जाता है। उसके बाद दो दिन के बाद आप देखेंगे ना, ये बड़ी ज्यादा तेजी से ग्रो करती है, कुछ इस तरीके से दिखती है। ठीक है, देखो किस तरीके से ये ग्रो कर रही है। और दो तीन दिन के बाद कुछ इस तरीके से दिख रही है। ठीक है, ये अलग-अलग तरह के पिन हेड्स निकले हुए हैं, तो कुछ इस तरीके से दिखती है। और अगर यही Mushroom अगर आप नहीं तोड़ेंगे, तीन दिन के बाद कुछ इस तरीके से दिखती है। ये आप चेक कर सकते हैं किस तरीके से Oyster Mushroom जो है ग्रो हुई है। ये सिर्फ एक ही स्पॉट से ग्रो हुई है, मतलब कि जो Oyster Mushroom लगाई है जिसमें होल किए हैं, एक होल में से इतनी ज्यादा Oyster Mushroom ग्रो की गई है। ये देखो काफी बढ़िया लग रही है। और इसका, इस Mushroom का फायदा ये है कि काफी ज्यादा पैसा आप इसमें कमा सकते हैं। अकॉर्डिंग टू button mushroom के लिए बड़ा स्यापा करना पड़ता है, उसकी कटाई करनी पड़ती है, वॉशिंग करनी पड़ती है। लेकिन Oyster Mushroom में ऐसा नहीं है। Oyster Mushroom में आपको स्टार्टिंग में जब Farming करनी है, जब इसे स्टेरलाइज किया जाता है, वो दो प्रकार की होती है, एक ऑर्गेनिक होती है, केमिकल वाली होती है। आप कोई भी तरह का अपना के आप ये Oyster Mushroom लगा सकते हैं। सिर्फ हमने इसमें सीड डालना होता है और जो हमने इसमें पैडी स्ट्रॉ डाला होता है उसको स्टेरलाइज किया होता है, और उस तरीके उसके तीस दिन के बाद ऑटोमेटिक और यहाँ से Oyster Mushroom निकल के बाहर आती है, जो कुछ इस तरीके से दिखती है। ये देख सकते हैं आप। ये हमने bag बाहर निकाला हुआ है ताकि आपको अच्छे से नजर आए, वरना हमने ये bag रूम में रखे हैं। ये मत सोच लेना कि भाई Oyster Mushroom जो है वो बाहर ग्रो होती है। जो भी Mushroom है वो इंडोर ही ग्रो होती है, लेकिन जो जंगली होती है, जो वाइल्ड लाइफ वाली होती है, वो बाहर निकलती है Mushroom.